दोस्तों, भारतीय team T20 World Cup 2024 के फाइनल में पहुंच गई है। Rohit Sharma की टीम ने इंग्लैंड को अड़सठ रनों के बड़े अंतर से हराकर 10 साल बाद टूर्नामेंट के फाइनल में जगह बनाई है। Rohit Sharma की कप्तानी में ही भारतीय टीम ने 2022 T20 World Cup में खेला था। तब इंग्लैंड के खिलाफ सेमीफाइनल में मैच के दौरान भारत 10 विकेट के बड़े अंतर से हार गया था। अब इंग्लैंड को ही हराकर Team India ने फाइनल में जगह बनाई है। लेकिन इस जीत के बाद कप्तान Rohit Sharma काफ़ी भावुक दिखे। दरअसल इंग्लैंड के खिलाफ भारतीय टीम को जीत मिलने के बाद कप्तान Rohit Sharma की आंखों में आंसू आ गए। सेमीफाइनल मुकाबला खत्म होने के बाद खिलाड़ी जब ड्रेसिंग रूम में वापस लौट रहे थे, तब Rohit वहां गेट पर लगी कुर्सी पर बैठ गए। जहां Team India के अन्य खिलाड़ी मस्ती मौज करते नजर आए, वहीं Rohit Sharma पूरी तरह से शांत दिखे। ड्रेसिंग रूम की गेट की सीढ़ियों पर बैठकर Rohit Sharma अपनी आंखें पोंछ रहे थे, भावुक थे, उनकी आंखों में आंसू थे, रो पड़े थे Rohit, क्योंकि अंदर से बहुत ही भावुक है। दोस्तों, भारत को 2022 में इंग्लैंड के खिलाफ 10 विकेट से मिली हार के बाद भी Rohit Sharma बहुत ही भावुक हो गए थे। वो तब भी रो रहे थे। Rohit तब भी इसी तरह से एडिलेड ओवल के ड्रेसिंग रूम के बाहर पड़ी कुर्सी पर बैठकर रो रहे थे। बल्लेबाजी के लिए उस वक्त आसान विकेट पर भारत ने इंग्लैंड को सिर्फ एक सौ उनहत्तर रनों का लक्ष्य दिया था। तब भी जोस बटलर ही टीम के कप्तान थे और एलेक्स हेल्स के साथ मिलकर उन्होंने चार ओवर रहते हुए भारत को हराकर वर्ल्ड कप से बाहर कर दिया था। और उस वक्त Rohit काफ़ी भावुक हो गए थे। Rohit Sharma का बल्ला भी इस बार T20 World Cup में जमकर बोल रहा है। सेमीफाइनल मुकाबले में उन्होंने सबसे बड़ी छप्पन रन की पारी खेली। उनतालीस गेंदों की पारी में उन्होंने छह चौके और दो छक्के मारे। भारत ने मुश्किल विकेट पर एक सौ इकहत्तर रन बनाए। इंग्लैंड की पारी भारतीय स्पिन गेंदबाजों के सामने 103 रनों पर ही सिमट गई। 2022 में Rohit के बल्लेबाजी ने कुछ खास नहीं किया था और इसी वजह से वो बाहर हो गए थे। लेकिन इस बार Rohit का बल्ला जमकर गरज रहा है और Rohit अपने दम पर टीम को विनिंग की ओर ले जाते दिख रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि इस बार भारत फिर से 2014 वाली कहानी को दोहराएगा और फिर से भारत T20 World Cup का सरताज बनेगा। आप क्या सोचते हैं, जरूर कमेंट करके बताएं। नमस्कार।